Hello my dear students students हमने मोशन वाला चैप्टर कर लिया था तो अब हम uh, नया चैप्टर शुरू करने वाले हैं जिसका नाम है forces and laws of motion. देखो ये चैप्टर है ये पूरा अपने कवर करेंगे। मैं हर थर्सडे को आपको एक वीडियो सेंड करूँगा अपनी खुद की बनाई हुई। आपको क्या करना है इस वीडियो को देखना है ढंग से समझना है और अपने नोट्स खुद बनाने हैं। तो देखो स्टार्ट करते हैं लेसन को। सबसे पहला जैसे चैप्टर का नेम है forces and laws of motion तो फोर्स क्या चीज होती है? देखो फोर्स आपने एक डेफिनेशन पढ़ी हुई है push and pull is known as force push and pulls are known as force. वो डेफिनेशन भी सही है लेकिन वो डेफिनेशन ज्यादा साक्षात्कार नहीं हो पाती है। वो कैसे नहीं हो पाती वो मैं बताऊँगा मैं बताऊँगा। पहले डेफिनेशन सुनो, ये वाली डेफिनेशन सुनो। Force is a factor which can change the motion of object. For example ये पेन पड़ा है पड़ा है रेस्ट पोजीशन पे रेस्ट पे। अगर मैं क्या करूँगा इस पे फोर्स लगा हुआ तो ये मूव करने लग गया, ये मूव करने लग गया। तो किसके कारण मूव करने लगा? ये फोर्स के कारण मूव करने लगा। तो फोर्स कौन सा फैक्टर है जिसने इसकी मोशन की स्टेट को चेंज कर दिया? ये रेस्ट पे था, रेस्ट स्टेट ऑफ रेस्ट पे था। जब मैंने इस पे फोर्स लगाया ये स्टेट ऑफ मोशन में पहुँच गया, ये इसके पास स्पीड आ गई, ठीक है। तो किसके कारण ये पॉसिबल हो पाया? फोर्स के कारण। तो फोर्स वो फैक्टर है जो ऑब्जेक्ट्स की मोशन को चेंज कर सकता है। अब ये हमेशा मोशन को चेंज करेगा कि नहीं करेगा ये डिपेंड करता है। फॉर एग्जाम्पल अगर आप वॉल को, दीवार को धक्का मारोगे, कितना मर्जी जोर लगा लो, दीवार को हिला पाओगे क्या? नहीं हिला पाओगे। लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं है कि आप फोर्स नहीं लगा रहे, ठीक है। तो इसलिए मैं बोलूँगा कि फोर्स स्टेट ऑफ मोशन को चेंज कर सकता है, जरूरी नहीं कि करेगा कि नहीं करेगा। मैंने ऐसे नहीं बोला कि वो स्टेट ऑफ मोशन को हमेशा चेंज करेगा ही करेगा, वो कर सकता है, पॉसिबिलिटी है, ठीक है। अब पुश एंड पुल मैंने क्यों नहीं बोला, ये देखो। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे कोई चीज पड़ी है ऐसे, सपोज डिस्क की शेप पड़ी है, आपने क्या किया ऐसे करके इसको ऐसे एक हल्का सा जर्क दिया, जैसे कैरम बोर्ड में देते हैं ऐसे जर्क दिया, तो ये क्या होगा, थोड़ी दूर जाएगी, थोड़ी दूर जाके रुक जाएगी। जब आपने इसको जर्क दिया, इसके पास मोशन आ गई, स्पीड आ गई, तो ये चलने लगा। फिर धीरे धीरे फ्रिक्शन के कारण यहाँ पे जाके रुक गया। फ्रिक्शन ने क्या किया, इसकी सारी एनर्जी खत्म कर दी, ये थोड़ा दूर जाके रुक गया। अब इसको तो आप बोल दोगे आपने क्या किया, इसको पुश किया, लेकिन फ्रिक्शन वाला फोर्स है वो इसको अपोजिट डायरेक्शन में पुल कर पा रहा है, लेकिन बच्चों को वो साक्षात्कार नहीं हो पाता कि कैसे ये पुल कर पा रहा है। तो वो डेफिनेशन भी सही है, लेकिन ये डेफिनेशन ज्यादा अच्छी लगती है मेरे को, तो मैं यही बताता हूँ। आप दोनों यूज कर सकते हो। So force is a factor which can change the motion of object. अब हमारा इस चैप्टर का फर्स्ट टॉपिक है balanced forces and unbalanced forces.
अनबैलेंस्ड फोर्सेस सबसे पहले देखो, ये देखो, सपोज ये पेन यहाँ पे पड़ा है, ठीक है, टू चिल्ड्रन आए, एक ने क्या किया, इस पेन को, प्लीज वेट, इसको सेट कर लूं ढंग से, ये पड़ा, ठीक है, एक दो चिल्ड्रन आए, एक ने इसको इधर पुश करना स्टार्ट कर दिया, दूसरे ने इधर पुश करना स्टार्ट कर दिया, मतलब एक ने इसको इधर फोर्स लगाया, दूसरे ने इस पर इधर फोर्स लगाया। सपोज दोनों दो बराबर फोर्सेस लगा रहे हैं, दोनों चिल्ड्रन बराबर फोर्सेस लगा रहे हैं, तो पेन कहीं मूव कर पाएगा? ये नहीं मूव कर पाएगा। क्यों? क्योंकि जितना फोर्स इधर लग रहा है उतना ही फोर्स उधर लग रहा है, तो दोनों फोर्सेस अपोजिट डायरेक्शन में है और सेम मैग्नीट्यूड के हैं, तो एक दूसरे को कैंसिल कर देंगे, कैंसिल कर देंगे तो पेन किधर भी मूव नहीं कर पाएगा। तो ऐसे फोर्सेस को हम बोलते हैं बैलेंस्ड फोर्सेस, क्योंकि एक दूसरे को वो बैलेंस कर गए। अब अनबैलेंस्ड फोर्सेस क्या होते हैं? सपोज इधर वाला चिल्ड्रन है वो ज्यादा तगड़ा है, ये ज्यादा फोर्स लगा रहा है, वो वाला जो चिल्ड्रन है उस तरफ कम फोर्स लगा रहा है, तो इसने ज्यादा पुश किया, उसने थोड़ा कम फोर्स से पुश किया, तो इसकी रिजल्टेंट मोशन किस तरफ होगी? इस तरफ, तो ये पेन इस तरफ जाने लगेगा क्योंकि इसका फोर्स ज्यादा है। अब फोर्सेस बैलेंस नहीं हो पाए हैं, ठीक है, क्या बोल रहा हूं मैं, जैसे ये अपना पेन पड़ा है, इधर वो लगा रहा है फोर्स सपोज F1, ये फोर्स लगा रहा है F2, और मैंने बोला F2 की वैल्यू ज्यादा है F1 से, क्योंकि ये फोर्स ज्यादा है तो ये बॉडी इस तरफ मूव करने लगेगी। इस तरह के फोर्सेस को हम बोलते हैं अनबैलेंस्ड फोर्सेस, क्योंकि ये पूरी तरह से बैलेंस नहीं हो पाए हैं, ठीक है, अनबैलेंस्ड फोर्सेस। अब, अब देखो ये बॉडी है, एक और एग्जांपल देखते हैं अनबैलेंस्ड फोर्सेस का। इस पे सिर्फ एक ही बंदा इसको इधर खींच रहा है, उधर खींचने वाला कोई है ही नहीं, तो ये बॉडी ऑब्वियसली इधर ही मूव करेगी। तो इस फोर्स को भी हम अनबैलेंस्ड फोर्स ही कहेंगे, क्योंकि इसको बैलेंस करने वाला फोर्स दूसरी तरफ है ही नहीं। और सपोज दोनों तरफ सेम फोर्स लगा देता है एफ एफ, तो दोनों एक दूसरे को कैंसिल कर देते हैं, क्योंकि इधर जितना फोर्स लग रहा है उधर उतना फोर्स लग रहा है, तो फोर्सेस कैंसिल कर देते हैं, इनको बोलते हैं बैलेंस्ड फोर्सेस। देखो आप क्या करो, चीजों को विजुअलाइज करने की कोशिश करो, फिजिक्स है ही विजुअलाइजेशन। सोच के देखो, सोच के देखो, मेरा फ्रेंड है उधर खींच रहा है, मैं इधर खींच रहा हूँ, इक्वल फोर्सेस है तो वो किधर भी मूव नहीं कर पाएगी, बैलेंस फोर्सेस है। अगर मैंने ज्यादा फोर्स लगा दिया उससे तो वो मेरी तरफ आ जाएगी। जैसे टग ऑफ वॉर में होता है, जब दोनों टीम, टीम से इक्वल फोर्स लगा रही होती है तो रोप किधर भी नहीं जा पाती, लेकिन जब एक टीम ज्यादा फोर्स लगा देती है दूसरी टीम से, तो जो जिधर ज्यादा फोर्स लग रहा होता है रोप उधर ही चली जाती है। तो ये थे बैलेंस्ड एंड अनबैलेंस्ड फोर्सेस। आपको क्या करना है, नोटबुक में ये फोर्स की डेफिनेशन पहले नोट करनी है और पुश एंड पुल वाली भी नोट कर लेना। उसके बाद बैलेंस्ड एंड अनबैलेंस्ड फोर्स और इसके आगे वाले जो सारे जितना भी चैप्टर अपने प्रीमिड में आना पहले वो कंप्लीट करेंगे।
उसके नोट्स मैं आपको सेंड कर दूंगा कल या परसों तक, ठीक है। इस वीडियो को ध्यान से देखना है, समझना है, साथ में लर्न कर लेना है। जो नेक्स्ट वीडियो है वो नेक्स्ट थर्सडे को आएगी, उसमें अपना टॉपिक होएगा, शायद next topic first law of motion है और गैलीलियो गैली का एक एक्सपेरिमेंट है छोटा सा, वो डिस्कस करेंगे। फिर उसके बाद मास डिस्कस करेंगे, इनर्शिया डिस्कस करेंगे। तो I think to और थ्री वीडियोस चाहिए, ये चैप्टर हाफ कंप्लीट हो जाएगा और प्री मिड में हाफ ही आना है, ठीक है। All the best, keep learning.